हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि जो अभी अपडेट आया है Margbooks application का, जो प्ले स्टोर पे अवेलेबल है और अगर आपके पास एप्पल है तो उसकी भी ऐप जो है ऐप स्टोर पे अवेलेबल है। तो दोनों ही अपडेट हो चुकी है, जैसा कि आप ये देख रहे हैं। अगर आपने और भी मेरे वीडियोस को देखा होगा तो इसमें जो है बहुत सारी चीज़ों का अपडेट आपको मिला है। जैसे कि सबसे नीचे जो आप ये देख पा रहे हैं परचेज, और यहाँ बीच में एक प्लस का बटन है और राइट में एक सेल का बटन है। तो प्लस का बटन जो है ये अपडेट है, इसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से सेल से रिलेटेड जितनी एंट्रीज होती है, परचेज से रिलेटेड जितनी एंट्रीज होती है और जो भी एक्सपेंसेस से रिलेटेड जो एंट्रीज होती है वो यहाँ पे आपको अब देखने को मिलेगी। और उसके बाद अगर आप मेनूज़ में जाएंगे, जैसे कि मैंने मेनूज़ पे क्लिक किया जो कि टॉप साइड में है, तो पहले इसमें जो सेल एंट्री कर सकते थे बट रिटर्न्स नहीं कर सकते थे, लेकिन अब जो है पूरा का पूरा अपडेट इसमें ये हो चुका है। तो अब आप देखिए, जैसे ही मैं सेल पे क्लिक करता हूँ तो सेल से रिलेटेड जितनी एंट्रीज़ होती है, जैसे सेल लिस्ट कि जो आपने सेल कर दिया उसके लिस्ट देखना चाहते हैं, या सेल ऑर्डर लेना चाहते हैं, या सेल रिटर्न करना चाहते हैं, क्योंकि सेल्स एंट्री के साथ तीन ही केसेस होते हैं। या तो आपको कोई नया बिल जनरेट करना है, या फिर बिल जनरेट करने से पहले कोई ऑर्डर जनरेट करना है आपको, किसी पार्टी ने आपको ऑर्डर दिया या किसी कस्टमर ने ऑर्डर दिया, या फिर जो आप सेल कर चुके हैं उसको वापस लेना है आपको। तो ये भी एंट्री आप यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। मतलब कि कम्प्लीटली मोबाइल से ही आप हैंडल कर सकते हैं उन एंट्रीज़ को। और आगे मैं आपको बताऊंगा कि बारकोड के थ्रू भी आप बिलिंग कर सकते हैं। कुछ डेमो प्रोडक्ट मैंने इसमें बनाए हैं और मेरे पास एक्चुअल प्रोडक्ट भी हैं, तो मैं आपको स्कैन करके भी दिखाऊंगा। ऐसे ही इसमें परचेज है, सेम जो सेल के केस में आपने देखा इसी परचेज के केस में भी है। और अकाउंटिंग से रिलेटेड जितनी जो एंट्रीज़ होती है, जो कॉन्ट्रा एंट्री आपको पास करनी है, जर्नल एंट्री पास करनी है, पेमेंट रिसिप्ट, तो वो भी चीज़ यहाँ पे अब आपको देखने को मिलेगी। और सब कुछ एक ग्रुप में कर दिया। पहले ही काफ़ी बाहर ही ऑप्शन थे सारे के सारे, अब एक ग्रुप में है कि अगर सेल पे क्लिक कर रहे हैं तो सेल से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। ऐसी परचेज तो परचेज के अंदर, और ऐसी अकाउंटिंग रिपोर्ट्स। अभी रिपोर्ट्स में जो भी ज-, तीन रिपोर्ट हमें चाहिए होती है, लेजर की या फिर आउटस्टैंडिंग की या स्टॉक की, तो वो तीन रिपोर्ट्स अवेलेबल है। बाकी आगे आने वाले अपडेट में रिपोर्ट्स आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे यहाँ पे। और उसके बाद नीचे बाकी चीज़ें नॉर्मल है, बट एक ऑप्शन और भी मिला है इसमें आपको यूटिलिटी का। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो अब आप अपने मोबाइल से ही टिकट को जनरेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मैंने टिकट को जनरेट किया जिसमें सॉल्व आउट हो गए और एक जो है रिजेक्ट हो गया, वो किसी कारणवश जो है रिजेक्ट हो गया। ये अगर मेरे को दोबारा से इसको रीओपन करना तो मैं रीओपन भी कर सकता हूँ। और ऊपर की साइड में अगर आप देख पा रहे हो क्रिएट न्यू टिकट का, तो टिकट भी जनरेट कर सकते हैं जो भी आपको प्रॉब्लम फेस हो रही होगी उससे रिलेटेड। तो दोस्तों ये तो चीज़ आपने देख ली है। अब मैं आपको इसमें सेल एंट्री करके दिखाता हूँ। तो इसके लिए आप सीधा मेनू से जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। आप यहाँ पे देखेंगे नीचे की साइड में ऐड सेल्स, तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद अब आपको ये सबसे ऊपर डिसाइड करना है कैश में है या क्रेडिट में है, तो आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। उसके बाद जो भी कस्टमर है, कस्टमर का मोबाइल नंबर आप डाल सकते हैं, जैसे आप नॉर्मली रिटेल में बिलिंग करते हैं। तो इस तरीके से मैंने कस्टमर का मोबाइल नंबर डाल दिया और यहाँ ऐड आइटम पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप ऐड आइटम पे क्लिक करेंगे तो जितनी भी आपकी आइटम लिस्ट है वो ओपन हो जाएगी और यहाँ से आप चाहें तो प्लस करके क्वांटिटी को बढ़ा के एक साथ लोड कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। और ऊपर की साइड में अगर आप देख रहे हैं टॉप में तो बारकोड स्कैनिंग का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए जो है कैमरा ओपन हो जाएगा और यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट है तो बस मेरे को प्रोडक्ट को पास में लेके आना है और वो इसको स्कैन करके आइटम को ऐड करेगा। तो देखिए नीचे आप देख पा रहे हैं कि ये यहाँ पे ऐड हो गया। आप सपोज़ इनको क्वांटिटी दो चाहिए, क्योंकि जो बारकोड स्कैन करेंगे वो तो एक क्वांटिटी डिफ़ॉल्ट इसमें रखेगा। अब मैंने इसे दो कर दिया। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट आइटम को हम स्कैन करते हैं, जैसे कि ये देख पा रहे हैं तो ये भी स्कैन हो गया यहाँ पे। और तीसरे आइटम को भी स्कैन कर लेते हैं, जैसे तीसरा आइटम हमारा ये है और इस पर बारकोड है प्रॉपर। तो देखिए नीचे सारे आइटम जो है लोड हो चुके हैं। बस आपको क्या करना है, लास्ट में सबमिट पे क्लिक करना है और सबमिट पे क्लिक करने के बाद अगर आप देख रहे होंगे ध्यान से तो यहाँ पे वो सारे आइटम जो आपने स्कैन किए थे वो आ चुके हैं। अब सेव करने के लिए आपको सिंपली जो नीचे सेव का बटन है उस पर क्लिक कर सकते हैं। अगर कोई डिस्काउंट देना है आपको अपने कस्टमर्स को तो डिस्काउंट भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे अभी ये जो है परसेंटेज में है, अगर आप अमाउंट में देना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर सकते हैं अमाउंट वाले सेक्शन पे। तो मैं अभी जो है इसे परसेंटेज में डिस्काउंट दे देता हूँ। सपोज़ हमने इनको डिस्काउंट दे दिया टेन परसेंट का और उसके बाद आप यहाँ पे सेव के बटन पे क्लिक करके सेव कर सकते हैं। और कोई रिमार्क लिखना है तो रिमार्क भी आप लिख सकते हैं। तो मैंने सेव पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे इनवॉइस भी जनरेट हो गया। अब ये डायरेक्टली आप चाहें तो अपने प्रिंटर से प्रिंट कर सकते हैं यदि वाईफाई पे अवेलेबल है तो, या फिर आप इनको व्हाट्सअप कर सकते हैं। कैसे? नीचे शेयर का बटन आप देख रहे हैं, ये शेयर का बटन है। अब मैं किसी भी प्लेटफॉर्म के ज़रिए, किसी भी सोशल मीडिया ऐप के ज़रिए उनको भेज सकता हूँ। तो इस तरीके से जो है आप इसमें बिल जनरेट कर सकते हैं बारकोड के थ्रू। और जो नए अपडेट्स थे वो भी मैंने आपको इसमें बताया। अगर कुछ आपका कमेंट है कि कोई और भी अपडेट होना चाहिए या किसी चीज़ से रिलेटेड आप इसमें दिक्कत फेस कर रहे हैं तो आप मुझे कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं। ठीक है, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए। और वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको Margbooks बाय करना है तो हमारे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thanks for watching.